ये जो छोटे छोटे सुंदर सुंदर फूल आप देख रहे हैं वीडियो में, आज हम इसी पौधे के बारे में बात करेंगे। इसकी कैसे मिट्टी होनी चाहिए, कैसे इसकी केयर कर सकते हैं हम क्या क्या फर्टिलाइज़र्स इसको दे सकते हैं। और अभी जो मौसम चल रहा है वो बरसात के बाद का मौसम है, तो चूँकि ये पौधा लगातार फ्लावरिंग प्रोड्यूस कर रहा है तो इसको कुछ न्यूट्रिशन की ज़रूरत भी पड़ेगी, तो वो न्यूट्रिशन भी आज हम इस पौधे को देंगे। इसी सारी जानकारी के लिए ये वीडियो हम बना रहे हैं, तो आप वीडियो पर लास्ट तक बने रहें। तो आइए बात करते हैं इस पौधे के बारे में कि ये पौधा किस चीज़ का है, इसका नाम क्या है। ये ixora का प्लांट है और काफ़ी अच्छे फ्लावर इसके होते होते हैं, छोटे छोटे फ्लावर हैं इसके। ये देखिए, ये एक इसका ये ऐसा पैटर्न होता है, इसमें चार लीफ होती हैं फ्लावर में। ये देखिए, बड़ा अच्छा लगता है। और दूसरी बात ये है कि ये गुच्छों में प्रोड्यूस होते हैं फ्लावर, तो इसका एक बंच सा बना हुआ होता है जो और भी सुंदर लगता है गार्डन में। ये देखिए, ये पूरा एक बंच है इसका, इसी पर ही ये पूरी फ्लावरिंग हो रही है। और ये ये जो पौधा है ये लगभग साल भर में सात आठ महीने फ्लावर देता है, तो कोई भी मौसम हो दो तीन महीने छोड़कर बाकी ये फूल देता ही रहता है और खूबसूरती गार्डन में बनी रहती है। तो सबसे पहले तो मैं बता देता हूँ कि ये जो पौधा है ये बहुत ज़्यादा पुराना नहीं है मेरे पास, अभी इसको केवल पाँच छः महीने हुए हैं और इसकी ग्रोथ आप देख सकते हैं कितनी अच्छी चल रही है। ये देखिए, इसकी इस टाइम भी कितनी अच्छी चल रही है और चारों तरफ इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी है। तो ग्रोथ अच्छी होने का बस जो कारण होता है वो ये होता है कि आप अपने पौधे की देखभाल किस तरह से कर रहे हैं और किस तरह की मिट्टी में आपने उनको ग्रो किया है और कौन सा फर्टिलाइज़र आपने उनको दिया हुआ है। तो पहले तो मिट्टी की बात कर लेते हैं। इसकी जो मिट्टी है वो वेल ड्रेन होनी चाहिए और वेल ड्रेन करने के लिए मिट्टी साथ में जो है, एक तो आप गार्डन सॉइल ले लीजिए नॉर्मल, दूसरा उसमें आप रिवर सैंड मिला लीजिए और तीसरा उसमें आप कंपोस्ट खाद मिला लीजिए। बराबर बराबर मात्रा में तीनों मिलाएंगे तो जो मिट्टी है वो बिल्कुल वेल ड्रेन रहेगी और पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं टिकेगा बरसात के मौसम में। अभी बरसात का देखिए मौसम मैं बता रहा हूँ कि चल रहा है और आप इस गमले की मिट्टी देख सकते हैं कि कितनी सूखी हुई है कि जो पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं रुकता। बारिश होती है, बारिश का सारा पानी बाहर निकल जाता है ऐसे ही। ये देखिए, तो ये तो मिट्टी की बात है। अब इसको जो कैसा माहौल पसंद है, एक तो इसको धूप अच्छी चाहिए होती है। ऐसा नहीं है कि इसको आप अंदर रख देंगे तो ये चल जाएगा, अंदर रखने से नहीं चलेगा। इसको धूप चाहिए होती है क्योंकि ये फ्लावरिंग प्लांट हैं और जितने भी फ्लावरिंग प्लांट होते हैं उन सबको धूप अच्छी लगती है, तो धूप इनको ज़रूर दें। आप ऐसी जगह रखें जहाँ तीन चार घंटे की धूप आती हो।
अब जैसे आप देख रहे हैं लगातार फ्लावरिंग इस पर हो रही है हमारे पौधे पर। ये देखिए चारों तरफ बंच बने हुए हैं, ये देखिए, ये देखिए, और कुछ नए बंच भी इस पर बने हुए हैं। देखिए फ्लावर इस पर भी आएंगे अभी कुछ दिनों में। और इधर ये देखिए एक और छोटा सा निकल रहा है, ये देखिए साथ में नई ग्रोथ भी इस पर आ रही है। ये देखिए पौधे पर नई ग्रोथ भी साथ में ही चल रही है। तो इसको अभी न्यूट्रिशन की ज़रूरत है और न्यूट्रिशन में आप जो दे सकते हैं वो मैं ऑर्गेनिक खाद प्रीफर करता हूँ। मैं अपने गार्डन में कोई भी केमिकल की खाद यूज़ नहीं करता हूँ। सारी जितनी भी खादें हैं वो सब ऑर्गेनिक होती हैं, नेचुरल होती हैं। तो इस नेचुरल में एक तो आता है गोबर की खाद, दूसरा आता है आप जैविक खाद और मार्केट में आती हैं, जाइम होते हैं या फिर सीवीड एक्सट्रैक्ट होते हैं, सीवीड ग्रेनुल्स होते हैं, वो सब भी आप डाल सकते हैं। तो आज मैं सीवीड ग्रेनुल्स जो होते हैं वही इसमें दूंगा और उसकी जो अमाउंट है वो मैं बता देता हूँ। लगभग ये जो मेरा पेड़ है डेढ़ से दो फीट बड़ा है और इतने बड़े पेड़ के लिए आपको दो चम्मच सफिशिएंट रहता है, डेढ़ से दो चम्मच। क्योंकि वैसे तो मेरे पास अभी खाद नहीं है गोबर की, वो भी मैं दे सकता था क्योंकि उससे भी आप इसको न्यूट्रिशन अच्छे मिलेंगे। और इसको जो सॉइल है वो एसिडिक सॉइल पसंद होती है, तो जो गोबर की खाद होती है उसमें एसिडिक सॉइल उससे बनी रहती है। फ़िलहाल मेरे पास गोबर की खाद नहीं है तो मैं सीविड जो ग्रेनुल्स मैंने मंगाए थे वो इजीली मिल भी जाते हैं। आप जो खाद की दुकानें होती हैं मार्केट में उन पे जाएंगे तो वहाँ से आपको आसानी से मिल जाते हैं। आप अपने गार्डन में देने के लिए उनको वहाँ से परचेज भी कर सकते हैं। तो ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये ये देखिए, ये मैंने ऑनलाइन बाई किए थे, आप ऑनलाइन भी ख़रीद सकते हैं। तो मैं अभी इसमें लगभग डेढ़ से दो चम्मच इसमें दूंगा और इनको ऐसे आप स्प्रिंकल कर दीजिए। और स्प्रिंकल करने के बाद जो मिट्टी है उसको थोड़ा हल्की कर दीजिए और ऐसे आप इनको मिट्टी में नीचे थोड़ा हल्का कर देंगे। उसके बाद थोड़ा सा या तो एक दिन के बाद या फिर जैसे सुबह को आपने दिया है इसको, शाम को इसको हल्का सा आप पानी दे दीजिए तो ये पूरी तरह से मिट्टी में घुल जाएगा और धीरे धीरे पौधे को जो न्यूट्रिशन वैल्यू उसको चाहिए होती है उनको वो दे देगा। तो इससे क्या है, जो फ्लावरिंग इस पर चल रही है अभी पौधे पर, वो फ्लावरिंग ऐसे ही बरकरार रहेगी और नई नई ग्रोथ इसमें जो आएगी उसमें भी पौधे को हेल्प मिलेगी ग्रोथ में। तो यही सारी जानकारी थी आज की वीडियो में। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अच्छा लगा होगा। वीडियो को शेयर ज़रूर करें दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आने वाली जो वीडियोस और आएंगी उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो इसी के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद अपना कीमती समय देने के लिए।
नमस्कार।
नमस्कार।